कब तक नफरत के बुनियाद पे vote हासिल करने की कोशिश करोगे? कब तक मजहब का इस्तेमाल करोगे? कब तक कहोगे कि hindu खतरे में है, hindu को बचाने के लिए bjp को vote देना है?
चुनाव आयोग ने अनंतनाग रजौरी लोकसभा सीट पर चुनावों को पच्चीस मई को कराने का फैसला किया है, वरना ये चुनाव तीसरे चरण में होने थे। अनंतनाग लोकसभा सीट में रजौरी का भी इलाका आता है, जहां पर पिछले दिनों ज़बरदस्त बर्फबारी रास्तों पर हुई और रास्ते जो हैं मुगल रोड वो बंद हो चुका है। इस बीच चुनाव लड़ रहे राजनीतिक दल, खासतौर से पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने चुनाव आयोग के इस फैसले की आलोचना की है। जम्मू-कश्मीर के भूतपूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला का कहना है कि चुनावों को स्थगित कराने की मांग उन पार्टियों की तरफ से की गई जो अनंतनाग से चुनाव ही नहीं लड़ रहे हैं। वहीं पर कांग्रेस का कहना है कि परिसीमन में ही इस चुनाव क्षेत्र में ऐसी गड़बड़ी की गई है जिससे चुनाव आयोग को ही समझना था और चुनावों की तारीख घोषित करने से पहले उन्हें पहले ही ये सोच के रखना था कि आखिर अनंतनाग रजौरी चुनाव कब होनी चाहिए।
कमीशन का ये फैसला ये सरासर गलत है। फिर मैं मानता अगर वोटर को जो है vote डालने में कोई दिक्कत होती, मैं ये भी मानता अगर इलाका पूरी तरह से कटा होता तो फिर ठीक है ना, इलेक्शन शायद नामुमकिन होता, लेकिन इलाका कटा नहीं है, इलाका अभी भी जुड़ा हुआ है। चलिए मुगल रोड के ज़रिए ना सही, जम्मू से, रियासी से इलेक्शन पोस्टपोन होने के बाद जनाब फारूक अब्दुल्ला साहब और मियाँ अल्ताफ़ साहब जो हैं वो आज सुबह रजौरी पहुँचे, वो अपना कैंपेन वहाँ पे कर रहे हैं। अगर वो पहुँच सकते हैं, बाकी उम्मीदवार भी पहुँच सकते थे। और वैसे भी डिमांड कहाँ से आई? bjp के तरफ से उनका कोई उम्मीदवार नहीं, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के तरफ से उनका कोई उम्मीदवार नहीं। जाहिर सी बात है, जिस तरह मैंने अपनी तकरीर में कहा, ये सोची समझी एक साजिश की जा रही है कि यहाँ का एक बहुत ही अहम और बड़ा तबका जो है वोटरों का, उनको अपने vote से वो महरूम रखें।
तो सर ये बताइए कि जिस तरह से आपने कहा कि अलग अलग भी चुनाव लड़ लड़ा जा सकता था, तो अभी क्या लग रहा है आपको, ये पहल, पहला मेगा शो है जॉइंट एक जो है इंडिया अलायंस के कैंडिडेट के लिए, तो क्या एसेस कर पा रहे हैं?
नहीं ना, बड़ा अच्छा है, माहौल बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और ये पहला जॉइंट शो नहीं है, इससे पहले नहीं ना मेगा शोज तो इससे पहले भी हमने किए।
मेगा।
आप सिर्फ इस सीट की बात कर रहे हो, हमने चार दिन लगातार मेगा शो किए चिनाब वैली में। उससे पहले फारूक अब्दुल्ला साहब खुद जम्मू में मौजूद थे जब रमन भल्ला साहब ने कागज़ भरे, कठुआ में भी, बाकी जगहों में हमारे इस तरह शो रहे। और इंशाल्लाह आगे भी जब तक पोलिंग ख़त्म नहीं होता हमारा ये सिलसिला जारी रहेगा और उससे आगे भी।
सर, राजौरी से एक वीडियो क्लिप वायरल हो रही है जिसमें bjp का जो अधिकारी है वो धमका रहा है वोटरों को।
जब bjp की आदत है धमकाना, वो अपने आदतों से बाज नहीं आ सकते। हम election commission से इंसाफ की उम्मीद रखते, लेकिन जिस तरह उन्होंने पिछले दिनों bjp को फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये इलेक्शन पोस्टपोन किया, शायद उनसे भी अब इंसाफ की कोई उम्मीद रखना जो है वो हम हमारी गलतफहमी होगी।
उमर साहब, आपकी पोजीशन क्या है इस सेगमेंट पे, अनंतनाग राजौरी पुंछ पार्लियामेंट सीट आपकी पोजीशन क्या है, क्या समझते हैं आप, क्या आप इस सीट को जीत पाएंगे?
क्या ना, हम फर्स्ट पोजीशन पे है ना, आपको कोई शक है इसमें?
Thank you sir.
Election commission तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मुताबिक काम करता है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो डिलिमिटेशन यहाँ पर करवाया था, जिस तरीके से किया है, खासकर लोकसभा सीटों का, तो उसको लेकर पूरे जम्मू-कश्मीर ने कहा था कि ये कैसा डिलिमिटेशन किया, दो रीजन्स की एक पार्लियामेंट सीट बनाई। दुनिया को पता था इसके बीच में पीर पंचाल है जो साल में दो तीन महीने ही फंक्शनल करता है, नौ महीने नहीं चलता है, लोगों की आपसी कनेक्टिविटी नहीं है। तो आज मेरे ख्याल से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये महसूस हुआ होगा कि हमने कितना गलत डिलिमिटेशन करवाया यहाँ पर, और जिसका खामियाजा उनको अब चुनाव में ही ये निर्णय लेने लेना पड़ा कि अभी मौसमी हालात ऐसे हैं कि मुगल रोड रोज़ बारिश हो रही, रोज़ बर्फ़ हो रहा है, तो हो सकता है उस चीज़ के मद्देनज़र उन्होंने इसको फेज़ को आगे किया। और दोनों गलतियाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, एक तो डिलिमिटेशन, दूसरा जो चुनाव शेड्यूल पहले बनाया, पता था जम्मू-कश्मीर में फरवरी, मार्च, अप्रैल तक बर्फ़बारी होती है, तो पहले ही उनको ये सीट का शेड्यूल लास्ट वीक में होना चाहिए, सिक्स्थ और सेवन्थ फेज़ में होना चाहिए, तब तक थोड़ी गर्मी बढ़ती है, रास्ते आवाजाही होती है। तो इसलिए ये तो मैं समझता हूँ उनकी खुद की गलती, खुद ही कोर्स करेक्शन कर रहे हैं, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। वो सात को पोलिंग करते, पच्चीस को कर करें या एक तारीख को करें लास्ट फेज़ में, अनंतनाग क्लियर कट मैंडेट है इंडिया अलायंस कैंडिडेट मियाँ अल्ताफ़ साहब के हक में, तो इसलिए वो जो भी अब सिचुएशन होगी रिजल्ट पॉजिटिव होगा, हमें भरोसा है।
कब तक नफरत के बुनियाद पे vote हासिल करने की कोशिश करोगे? कब तक मजहब का इस्तेमाल करोगे? कब तक कहोगे कि hindu खतरे में है, hindu को बचाने के लिए bjp को vote देना है? अरे ना, हम सब अक्लमंद लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। मुल्क की आबादी देखिए, हिंदुओं की आबादी अस्सी फीसदी, मुसलमानों की आबादी चौदह फीसदी। खुदारा मुझे बताइए ना, अस्सी फीसदी लोगों को चौदह फीसदी लोगों से क्या खतरा हो सकता है? क्या खतरा हो सकता है? और उनको ये खतरा सिर्फ इलेक्शन में नजर आता है। आज सोचे समझे एक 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 प्रोग्राम के तहत नफरत फैलाने की कोशिश की जा रही है सिर्फ vote इकट्ठा करने के लिए। कहा जा रहा है कि अगर कांग्रेस की हुकूमत आई तो लोगों के मंगलसूत्र जो है वो खतरे में होंगे, जमीनें खतरे में होंगी। अरे नाब, मुझे एक मिसाल दे दीजिए इस पूरे मुल्क में जहां मुसलमानों ने किसी और का हक मांगा होगा। हमने सिर्फ और सिर्फ अपना हक मांगा है, अपने हक से एक डबल पैसा ज्यादा नहीं। और इसलिए इंडियन अलायंस और इंडियन नेशनल कांग्रेस का ये जो नारा है, जितनी आबादी उतना हक, हम ये मान के चलते हैं ना कि जितनी आबादी है उतना हक मिलना चाहिए। चौदह फीसदी हमारी आबादी है, इस चौदह फीसदी आबादी को इस पिछली हुकूमत में एक भी मिनिस्टर नहीं मिला। क्या बात कर रहे हैं ना आप ये? क्या इन एक सौ चालीस करोड़ जो मुल्क की आबादी है उसमें चौदह फीसदी जो मुसलमान आबादी है उनमें एक भी आपको काबिल आदमी नहीं मिला जिसको आप वजीर बना सकते थे। एक भी एम पी नहीं, ना लोकसभा का ना राज्यसभा का। क्या इतने गए गुजरे हम? इसलिए इंडियन नेशनल कांग्रेस कांग्रेस हम अट्ठाईस पार्टियां एक साथ आए, क्योंकि हमने कहा अब बदलाव का वक्त आ गया है, अब हमें मुल्क के निजाम को बदलना होगा, हमें मुल्क की, की तरक्की जो है उसको अपने हाथ में लेनी होगी और हमें मुल्क का जो है एक एक नया एक नई दिशा देनी होगी, एक नया सोच इस मुल्क के लिए तैयार करना होगा, जो मीर साहब ने बिल्कुल अच्छे अल्फाजों में आपके सामने रखा है।
अशरफ वानी, श्रीनगर, Aaj Tak.